हमने अपने लास्ट टॉपिक में conductivity को देखा कि हमारे पास जो resistance का ऑपोजिट है वो हमारे पास कंडक्टेंस और रेजिस्टिविटी का ऑपोजिट conductivity कहलाता है। अब जो हम टॉपिक स्टार्ट करने लगे हैं इसमें हम देखेंगे कि अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाएं तो resistance पे क्या फर्क पड़ेगा, and that topic is called effect of temperature on resistance. आपको ये बात पता है कि हमारे पास सरफेस टू सरफेस ये चीज़ वेरी करती है। अगर हम मेटल्स की बात करें तो मेटल्स का अगर मैं टेम्परेचर को इंक्रीज करूँ तो इसकी resistance भी इंक्रीज कर जाती है। इसकी resistance के इंक्रीज करने का मतलब मेरे पास ये है कि हमारे पास उसमें हिंड्रेंस या कोलिजन ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाती है। अब जो ही हमारे पास कोलिजन ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ गई तो it means कि हमारे पास फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स में कुछ ना कुछ अपोजिशन ऑफर होगी। तो हमारे पास जो ही टेम्परेचर बढ़ा तो हमारी resistance कम होगी। जबकि कंपैरेटिवली अगर हम सेमीकंडक्टर्स या इंसुलेटर्स की बात करें तो हमारे पास इनकी जो resistance होती है वो टेम्परेचर के इंक्रीज करने से डिक्रीज भी हो जाती है। ये डिपेंड करता है सेमीकंडक्टर टू सेमीकंडक्टर, ये चीज़ वेरी कर रही होती है। हर सेमीकंडक्टर का सेम नहीं होता, मगर ये वेरी कर रहा होता है कि ज़्यादातर सेमीकंडक्टर्स का ऐसा ही होता है कि हमारे पास जो resistance है वो डिक्रीज कर जाती है टेम्परेचर को इंक्रीज करने से। आए इसको हम एक डेरिवेशन के थ्रू भी सीखते हैं। Temperature coefficient of resistance basically हम निकालते कैसे हैं? आपको ये चीज़ पता है कि हमारे पास जो चेंज इन resistance है वो हमारे पास R T minus R naught से हम उसको रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। R T minus R naught से रिप्रेजेंट करने का मतलब मेरे पास ये है कि जो हमारे पास आर टी है ना वो resistance है at some temperature, whereas R naught जो resistance है वो हमारे पास जीरो डिग्री सेल्सियस पे है। R T minus R naught हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आर नॉट से, यानी कि अगर मैं इस फैक्टर को चेंज करूंगा तो हमारे पास जो ओरिजिनल resistance है वो भी चेंज हो रही होगी। और ये हमारे पास टेम्परेचर के चेंज होने से भी फर्क पड़ जाता है कि जो ही हमारे पास टेम्परेचर चेंज होगा तो R T minus R naught यानी कि चेंज इन resistance जो है वो भी हमारे पास बढ़ जाएगी या चेंज हो जाएगी, कुछ ना कुछ हो जाएगा, कम या ज़्यादा हो जाएगी। और अगर मैं इन दोनों को आपस में कंपेयर करूं या इनको ज्वाइन करूं तो R T minus R naught is directly proportional to R naught into T. और अगर हम प्रोपोर्शनैलिटी को हटाएं तो हम यहाँ पे कांस्टेंट लगाएंगे and that constant is called alpha, और ये हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ resistance भी कहलाता है। ठीक है, इसी की बेसिस पे हम देखते हैं कि हमारे टेम्परेचर की वजह से कितनी resistance चेंज हुई है। ठीक है जी, और यहाँ से अगर मैं आर टी निकालना चाहूँ तो वो क्या होगा, R T is equal to R naught plus alpha R naught T. हमारे पास इसका ये फार्मूला है, ये आपको याद रखना है कि कैसे आपने किसी फिक्स टाइम इंटरवल पे resistance को फाइंड करना है। अब इसमें अगर मैं आर नॉट को कॉमन लूँ तो मेरे पास रिमेनिंग आइटम बचता है one plus alpha T. R T is equal to R naught into one plus alpha T. ये हमारे आने वाले न्यूमेरिकल्स में हेल्प भी करा होगा। तो आए एक एग्जाम्पल हम इसके जरिए सॉल्व भी करते हैं। उससे पहले मैं आपको variation of resistivity with temperature ही बता दूं। Variation of resistivity with temperature भी हमारे पास सेम डिपेंड कर रहा होता है कि जिस तरह हमारे पास resistance था ना उसको हम चेंज कर देते हैं रेजिस्टिविटी से। और रेजिस्टिविटी और resistance में यही फर्क है कि हमारे पास पर यूनिट लेंथ की होती है और उसमें हमारे पास लेंथ और एरिया दोनों चीज़ें इंक्लूड होती हैं कि जहाँ जहाँ हमारे पास वहाँ पे आर था हम इसको यहाँ पे रेजिस्टिविटी से चेंज कर देंगे और हमारे पास कोफिशिएंट की value rho T minus rho naught divide by rho naught into T आ जाएगी। और हमारे पास जो आर टी है, आर टी था हमारे पास, इसमें रो टी क्या होगा हमारे पास, rho T is equal to rho naught into one plus alpha T, whereas जो रो टी है हमारे पास रेजिस्टिविटी एट अनदर टेम्परेचर है। ठीक है जी, आए एक एग्जांपल को सॉल्व करते हैं। A transmission line made up of copper has a resistance of 100 ohms at 0 degree Celsius, यानी कि हमारे पास जो आर नॉट है वो 100 ओहम्स है। आर नॉट जो है वो है 100 ओहम्स। अब आर नॉट 100 ओहम्स का मतलब ये है कि एट 0 डिग्री सेल्सियस जो हमारे पास रेजिस्टेंस होगी वो 100 ओहम्स के इक्विवेलेंट होगी। और हमने इसमें फाइंड ये करना है calculate the change in resistance between summer and winter knowing that the temperature varies from 35 degree Celsius to minus thirty degree Celsius. आपने चेंज इन रेजिस्टेंस को फाइंड करना है इस चीज़ को जहन में रख के कि हमारा जो टेम्परेचर है वो 35 से 30 डिग्री सेल्सियस तक हुआ है। ठीक है जी। Assume that temperature coefficient of the copper is to be हमारे पास इतना एट जीरो डिग्री सेल्सियस, यानी कि हमारे पास अल्फा की वैल्यू उन्होंने दे दी। अल्फा की वैल्यू कितनी है zero point zero zero four two seven one, ये हमारे पास अल्फा की वैल्यू है। इसमें हम पहले आर टी एक निकाल लेते हैं और दूसरा आर टी निकाल के इनको आपस में सब्ट्रैक्ट करके देख लेंगे कितना चेंज इन रेजिस्टेंस आया। तो सबसे पहले मैं आर टी का फार्मूला लिख दूं। आर टी मेरे पास किस चीज़ के इक्वल होता है, R naught into one plus alpha T. ये चीज़ हमने अपने लास्ट पॉइंट पे भी सीखी थी जब हमने इसकी डेरिवेशन को सॉल्व किया था। अब इसकी वैल्यूज को हम इसके अंदर पुट इन करते हैं। आर टी पहले मैं निकाल रहा हूँ माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो आर मैं निकाल रहा हूँ माइनस थर्टी पे, तो आर नॉट मेरे पास आ जाएगा हंड्रेड और ये वन प्लस अल्फा की वैल्यू लिखूंगा zero point zero zero four two seven one और टी जो है मेरे पास वो आ गया माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस। और इसको मैं आपस में पहले मल्टीप्लाई कर लूँगा। पहले मैं इनको आपस में ऐड करता हूँ, वन को ऐड करता हूँ, या पहले हम इनको आपस में अल्फा और टी को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। Zero point zero zero four two seven one multiply by minus thirty. जब इनको मैं माइनस करूंगा तो हमारे पास आंसर आएगा minus zero point one two eight और इसके अंदर मैं वन को ऐड कर दूंगा, तो मैं इसके अंदर अगर प्लस वन कर दूं तो मेरे पास रिमेनिंग आइटम बचता है जीरो पॉइंट एट सेवन और जीरो पॉइंट एट सेवन को जब मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास रिमेनिंग आइटम आता है एटी सेवन पॉइंट वन एट, यानी कि मेरे पास जो रेजिस्टेंस आ रही है वो इक्वल है eighty seven point one eight ohms के। ठीक है जी, मेरे पास जो आर माइनस थर्टी आई वो कितनी है eighty seven point one eight ohms. अब मैं आर थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे निकालता हूँ, फाइंड करते हैं वो कितनी है, और उनको आपस में हम सब्ट्रैक्ट करके चेंज इन रेजिस्टेंस को फाइंड कर लेंगे। ठीक है जी, तो आर मैं थर्टी फाइव पे अगर निकालूँ तो आर थर्टी फाइव मेरे पास हंड्रेड ओहम्स तो है ना, वो जीरो डिग्री सेल्सियस की है, क्योंकि मैं फार्मूले के अंदर इसकी वैल्यूज पुट कर रहा हूँ। वन प्लस अल्फा मेरे पास वही है zero point zero zero four two seven one, और जो मेरे पास इसमें टेम्परेचर है वो चेंज हुआ है, वो है हमारे पास थर्टी फाइव। तो सबसे पहले मैं थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई करता हूँ, जीरो पॉइंट थर्टी फाइव को चेंज करता हूँ zero point zero zero four two seven one से, ये आया मेरे पास zero point one four nine four, और इसको मैं ऐड कर देता हूँ वन में, तो मेरे पास ये आता है वन पॉइंट वन फोर नाइन, और वन पॉइंट वन फोर नाइन को मैं जब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये मेरे पास आता है वन फोर्टीन पॉइंट नाइन फोर, या इसको हम वन फिफ्टीन भी ले सकते हैं, लेकिन चले मैं इसको एग्जैक्ट कैलकुलेटर वाली वैल्यू लिखता हूँ वन फोर्टीन पॉइंट नाइन फोर। अब हमारे पास दो रेजिस्टेंस आ गए, एक माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस पे और एक थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे। अब हम इनको आपस में सब्ट्रैक्ट करते हैं और इसका चेंज इन रेजिस्टेंस को फाइंड कर लेते हैं। तो मेरे पास R thirty five minus R minus thirty को हम इसमें सब्ट्रैक्ट करते हैं, वन फोर्टीन Point nine four minus eighty seven point one eight और वन फोर्टीन माइनस नाइन फोर में से जब मैं माइनस करता हूँ एटी सेवन पॉइंट वन एट को, तो हमारे पास चेंज इन resistance आता है twenty seven point seven six eight five ohms. तो यूं हमने देखा कि अगर हमारे पास दो डिफरेंट टेम्परेचर्स गिवन हो और दो डिफरेंट टेम्परेचर्स के साथ हमें उनका टेम्परेचर कोफिशिएंट भी गिवन हो, तो हम उसके ज़रिए चेंज इन resistance को इजीली फाइंड कर लेते हैं by using R T is equal to R naught into one plus alpha T.